बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा चैनल Desi style food secret। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी लो बजट में SHAMI KBAB की रेसिपी। तो बहुत ही कम बजट में हमारे ये SHAMI KBAB बन के तैयार होते हैं। तो मैं चने की दाल और कीमे की कबाब बनाऊंगी, तो बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप पूरा फॉलो कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। तो चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का जो बटन है इसको दबाने से हमारी नई नई वीडियोस सबसे पहले फ्री में देखने को मिलेगी। तो चलिए आइए अब रेसिपी को बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो SHAMI KBAB बनाने के लिए मैंने तकरीबन एक पाव चने की दाल ली है। इसको मैंने एक घंटे के लिए भिगो दिया था। तो दाल को भिगोने से ये होता है कि दाल हमारी बहुत सॉफ्ट हो जाती है और जल्दी से पक जाती है, तो इसीलिए मैंने इसको एक घंटे के लिए भिगो दिया था। अब इसमें मैं डाल दूंगी एक पाव बीफ का कीमा। तो एक पाव मैंने चने की दाल ली है और एक ही पाव मैंने बीफ का कीमा लिया है। आप चिकन में भी बना सकते हैं या फिर आप चिकन या बीफ नहीं खाना चाहते हैं तो विदाउट बीफ चिकन के भी आप इसको बना सकते हैं। और अब इसमें मैंने पाँच से छः कलियाँ लहसुन की डाल दी हैं, तीन चार मैंने हरी मिर्च ले ली है और एक बड़ी साइज़ की मैंने प्याज को कट करके डाल दिया है और दो इंच का मैंने अदरक का टुकड़ा लिया था, इसको भी मैंने इस तरह कट करके डाल दिया है। और अब मैंने इसमें आधी चम्मच हल्दी डाल दी है, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। और आधा चम्मच मैंने ज़ीरा लिया है। वो पंद्रह से बीस मैंने गोल वाली लाल मिर्च ली है और मैंने एक दालचीनी का बड़ा टुकड़ा लिया है और एक मैंने बड़ा इलायची ले लिया है और आठ दस मैंने काली मिर्च ली है और दो तीन मैंने लौंग ले लिए हैं। अब ये सारी चीज़ें मैंने इसमें डाल दी हैं और एक टेबल स्पून मैंने इसमें नमक भी शामिल कर दिया था। तो नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और पानी मैंने इतना डाला है इसके अंदर कि हमारी दाल और कीमा बहुत अच्छे से इसके अंदर डिप हो सके और ये अच्छे से गल जाए इसी पानी के अंदर, तो इसलिए मैंने इतना पानी इसके अंदर डाल दिया है। तकरीबन मैंने इसमें दो गिलास पानी डाला है। तो अब इसको मैं पका लूँगी दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर, जब तक इसमें बॉयल नहीं आता। दाल और कीमे को गल जाने तक इसको मैं कवर करके रख दूँगी लो फ्लेम पर। और इसका पानी भी हमें ड्राई करना है। तो ये देखिए तकरीबन मैंने एक घंटे के लिए इसको रख दिया था लो फ्लेम पर। तो ये देखिए इसका पानी भी काफ़ी हद तक ड्राई हो चुका है और हमारी दाल भी बस देखिए इस तरह से गल चुकी है। अब मैंने चूल्हे को बंद कर दिया है बिल्कुल। और अब इसमें से मैं जो काली वाली इलायची मैंने डाली थी वो निकाल लूँगी और एक दालचीनी का जो पीस मैंने डाला था वो मैं निकाल लूँगी, क्योंकि इसकी खुशबू इसके अंदर आ चुकी है, इसका फ्लेवर भी इसके अंदर आ चुका है। तो अगर आप चाहें तो इसे किसी चीज़ में पीस कर अलहदा से भी डाल सकते हैं।
तो बस देखिए मैं इस तरह से घोटे से इसको इसी के अंदर गरम गरम में ही इसको इस तरह से मैश कर लूँगी। सारी चीज़ें इसके अंदर हम इस तरह से पीस लेंगे। तो इस तरह बहुत ही आसानी से हमारा सारे मसाले भी पिस जाते हैं और बहुत ही ज़बरदस्त हमारा SHAMI KBAB का मसाला बनके तैयार होता है। तो आप चाहें तो इसे चॉपर में या सिलबट्टे पे भी पीस सकते हैं। मुझे इस तरह से इजी लगता है तो मैं इसी तरह इसको पीस लेती हूँ पतीले में। वो गरम गरम होता है तो ये बहुत ही आसानी से पिस जाता है और हल्का सा इसके अंदर नमी थी पानी की, ताकि जब हम दाल और कीमे को मैश करें तो वो बहुत ज़्यादा ड्राई ना हो। तो ये देखिए हमारा मसाला कितना अच्छे से इसके अंदर सारा पिस चुका है और बहुत ही ज़बरदस्त हमारा सारा मसाला बहुत ही ज़बरदस्त पिस चुका है। तो बहुत ही अच्छा ही इसमें मसाला हमारा पिस जाता है, बहुत ही आसानी से इस तरह से हमारा SHAMI KBAB का मसाला तैयार हो जाता है। तो देखिए कितना अच्छा इसमें पिस चुका है। तो अब इसको हम दूसरे बर्तन में निकालेंगे और इसके अंदर हम हरे मसाले ऐड करेंगे। तो इसके लिए मैंने देखिए थोड़ा सा धनिया और पुदीना इस तरह से बारीक बारीक चॉप कर लिया था, तो ये डाल दिया है। और दो मीडियम साइज़ की मैंने प्याज को बिल्कुल बारीक चॉप किया है ताकि हमारे मसाले भी बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए। तो बहुत ज़्यादा मोटा इसको चॉप नहीं करना है। तो अगर आप चॉपर में कर रहे हैं तो आप उसी के साथ इसको चॉप कर लें। और दो टेबल स्पून मैंने इसमें कुटा हुआ धनिया डाल दिया है और चार पाँच मैंने हरी मिर्ची ली थी, इनको चॉप कर लिया था, वो भी डाल दी हैं। तो तकरीबन चॉप करने के बाद एक टेबल स्पून मैंने हरी मिर्च इसमें डाली है। और ये देखिए मैंने इसको हाथों से ही मिक्स किया है क्योंकि हाथों से बहुत इजी लगता है मुझे मिक्स करना। सारी चीज़ें बहुत अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाती हैं। अगर आपको इस स्टेज पे नमक कम ज़्यादा लगता है तो आप इसके अंदर नमक ऐड कर सकते हैं। तो ये देखें अब इस तरह से मैं SHAMI KBAB का शेप देकर इसको इस तरह से बना के तैयार कर लूँगी। तो देखिए कितना ज़बरदस्त हमारा इस तरह से SHAMI KBAB बन चुका है। और अब इसको हम इसी तरह सारे बना के तैयार कर लेंगे। तो सारे कबाब मैंने इस तरह से बना लिए हैं। तो आप इनको स्टोर करके भी रख सकते हैं ताकि कोई भी अचानक से मेहमान आए तो आप उनको फ़ौरन से फ्राई करके सर्व कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से इनको किसी भी ट्रे में या किसी भी पतीले का ढक्कन होता है उसके ऊपर रख कर आप इसको फ्रीज़र में फ्रीज़ कर लें। और उसके बाद आप इसको किसी भी एयर टाइट बॉक्स में या किसी भी एयर टाइट रैपर में निकाल कर इसको सेव कर सकते हैं। तो अब ये देखिए मैंने दो अंडे ले लिए हैं। तो आपको जितने कबाब फ्राई करने हो उसके हिसाब से इसमें अंडे ले सकते हैं। थोड़ा सा मैंने इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है, थोड़ा सा नमक, ताकि जब हम कबाब को फ्राई करें तो कबाब हमारा ऊपर से फीका ना लगे। तो ये देखिए अंडे को हमने इतना फेंटना है कि इसके अंदर इस तरह से वाइट से झाग बन जाए। तो जितने झाग बनते हैं फूला फूला हमारा अंडा होता है तो इसके ऊपर कबाब के ऊपर भी बहुत अच्छे से झाग लगते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त हमारे कबाब पे इसका कलर भी आता है इस तरह से फूले हुए अंडे का। तो इस तरह से झाग के साथ डालने से इसमें कलर बहुत अच्छा आता है और हमारा अंडा भी बहुत अच्छा सा फूला फूला सा लगता है। तो एक दो हम कबाब डालने के बाद दोबारा से फेंटेंगे और उसके बाद डालेंगे ताकि इसके अंदर जो झाग बने हैं वो ख़त्म ना हो। और इस तरह से मैं इसकी झाग के साथ ही डालूँगी। और ये देखिए मैं इसको बस शैलो फ्राई कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा इसको डीप फ्राई नहीं करेंगे। तो ये देखिए बस बहुत कम ऑयल या घी में ये फ्राई हो जाते हैं। आप ऑयल में भी कर सकते हैं, मैंने इसको घी में फ्राई किया है।
तो बहुत कम घी तेल लगता है इसमें फ्राई करने में, बहुत कम ऑयल में मैं फ्राई करती हूँ इनको। और ये देखिए थोड़ा सा नीचे से कलर आ चुका है तो मैंने इसकी साइड को चेंज कर दिया है। आप थोड़ा सा तेज़ चाहते हैं तो बस इसी तरह फ्राई पैन में इसको थोड़ी देर के लिए इसी तरह साइड में छोड़ दें और दूसरे फ्राई कर लें। तो इस तरह से आपके बहुत ही अच्छा सा कलर आ जाता है नीचे से भी। तो ये देखिए मैंने ये कबाब को फ्राई कर लिया है। तो इनका बहुत ही शानदार और बहुत ही ज़बरदस्त सा गोल्डन कलर आया है। तो देखिए कितना शानदार हमारा कबाब फ्राई हुआ है। तो बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही टेस्टी से कबाब बनते हैं। तो आप इनको स्टोर करके रख सकते हैं एक से दो महीने के लिए, ताकि आपके घर कोई भी अचानक से मेहमान आ जाए तो आप उनको फटाफट से निकालें और फ्राई करके इसको सर्व कर सकते हैं। या फिर आप इसको सहरी के लिए रमज़ान में बनाकर भी रख सकते हैं, बहुत ही आसान हो जाता है आपका काम करना। तो ये देखिए कितने ज़बरदस्त हमारे SHAMI KBAB बन के तैयार हो चुके हैं। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक हमें लाजमी दीजिएगा। तो रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। तो जब तक अपना ख्याल रखिएगा, हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। तो जाने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अब हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।